Assalamualaikum viewers, welcome to Haniya Lodhi kitchen. Viewers, आज Haniya lodhi kitchen में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी बहुत ही मज़ेदार सी चनों की biryani. तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये बनकर तैयार होती है। तो ये चनों की biryani मैंने यहाँ पर किस तरीके से बनाकर तैयार की है, आइए इसकी जो रेसिपी है वो आप लोगों के साथ शेयर करते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये चनों की biryani बनाने के लिए ना मैंने यहाँ पर 2 कप जितना ऑयल लिया है और इसी के साथ ना मैंने यहाँ पर 4 अदद मीडियम साइज़ की प्याज थी जिसको मैंने लंबा लंबा कट कर लिया था। अब इसको यहाँ पर मैं फ्राई कर लूँगी। 1 kg की जो biryani है मैं यहाँ पर बना रही हूँ। तो अब मैं यहाँ पर इसको लाइट ब्राउन होने तक के लिए फ्राई कर लूँगी। तो ये देख सकते हैं व्यूवर्स आप लोग, जो प्याज थी हमारी वो यहाँ पर लाइट ब्राउन हो चुकी है। तो यहाँ मैं इसमें साबुत गरम मसाला ऐड कर दूँगी, जिसमें यहाँ मेरे पास है 3 से 4 दालचीनी के टुकड़े, 1 टीस्पून ज़ीरा, 1 टीस्पून जितनी ही मैंने यहाँ पर काली मिर्च ली है साबुत, 3 से 4 पत्ते तेज़पात के थे, 2 से 3 लौंग थी। ये सारा गरम मसाला मैंने इसमें डाल दिया है। अब मैं इसको भी यहाँ पर जो है वो 2 मिनट के लिए फ्राई कर लूँगी और इसी के साथ मैं यहाँ पर ऐड कर दूँगी 1 टेबल स्पून लहसुन और अदरक का पेस्ट। इसको भी मैं यहाँ पर फ्राई कर लूँगी, अच्छी तरह से भून लूँगी 1 से 2 मिनट के लिए। तो यहाँ मैंने लहसुन और अदरक को भी भून लिया था, उसका कच्चापन यहाँ पर ख़त्म हो चुका है। अब मैंने यहाँ पर लिए 3 अदद टमाटर जिसको मैंने बारीक चॉप कर लिया। इसी के साथ 10 से 12 जो छोटी वाली मिर्चें होती हैं ना वो मैंने यहाँ पर ली, ये भी इसमें जाएंगी। अब मैं इसको यहाँ पर अच्छी तरीके से यहाँ पर भून लूँगी कि जो टमाटर है ना हमारे वो यहाँ पर गल जाए अच्छी तरह से। इतना मैं इसको यहाँ पर भूनूंगी। तो ये देख सकते हैं व्यूवर्स आप लोग, 2 से 3 मिनट लगे और टमाटर जो थे वो हमारे गल चुके हैं यहाँ पर। अब मैंने यहाँ पर लिए हैं 2 कप जितने बॉइल्ड चने। इसको मैंने बॉईल कर लिया था, अच्छी तरीके से गला लिया था। इसको भी मैं यहाँ पर इसमें अच्छी तरीके से भून लूँगी मसाले में के जो चनों में फ्लेवर आ जाए इसका। तो यहाँ मैंने चनों को भून लिया था अच्छी तरह से मसाले में। अब 1 kg चावलों में मैं यहाँ पर डाल रही हूँ तकरीबन 8 कप जितना पानी भरकर। तो यहाँ मैंने 8 कप जितना पानी भरकर डाल दिया है। अब मैं यहाँ पर पानी को बॉयल होने दूँगी। तो पानी हमारा यहाँ पर बॉयल हो चुका है। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी 2 टेबल स्पून जितना नमक। मिक्स करूँगी इसको।
और अब यहाँ मैं इसमें चावल ऐड करूँगी। तो यहाँ मैंने जो बासमती राइस थे वो मैंने इसको 20 मिनट के लिए भिगो कर रख दिया था पानी में। पानी इसका मैंने वेस्ट कर दिया है। तो अब ये चावल मैं यहाँ पानी में डाल दूँगी सारे। और अब मैं इसको यहाँ पर तब तक के लिए पकने दूँगी कि जो पानी है ना चावलों का वो यहाँ पर ड्राई हो जाए। मीडियम फ्लेम पर पका लूँगी इसको यहाँ पर तब तक के लिए। तो व्यूवर्स देख सकते हैं आप लोग 5 मिनट में जो पानी था हमारा वो यहाँ पर ड्राई हो चुका है। अब इस पॉइंट पर मैं यहाँ पर फूड कलर ऐड कर दूँगी। और फूड कलर ऐड करने के बाद ना अब मैं इसको कवर करके यहाँ पर तकरीबन 10 मिनट के लिए दम दे लूँगी। तो 10 मिनट के बाद आपको चेक करवाते हैं इसको। तो व्यूवर्स 10 मिनट हो चुके हैं। तो ये देख सकते हैं आप लोग चावल हमारे यहाँ पर दम हो चुके हैं। अब मैं इसको ऊपर नीचे कर लूँगी और फ्लेम को ऑफ़ कर दूँगी और आपको दिखाऊँगी इसकी फ़ाइनल लुक। तो व्यूवर्स देख सकते हैं आप लोग तैयार है हमारी बहुत ही मज़ेदार सी चनों की biryani. तो अगर आप लोगों को इसकी रेसिपी पसंद आई हो तो आप भी इसको बनाकर ट्राई करें। बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगी। बहुत ही आसान मसालों से ये biryani बनकर तैयार हो जाती है। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन जल्द से जल्द आप लोगों तक पहुंच सके। अल्लाह हाफ़िज़।